नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि डिफेंस टेक्नोलॉजी के अंदर हमें बहुत कुछ करना है, अभी भी हम दुनिया के सबसे बड़े इंपोर्टर हैं। तो ऐसे में दोस्तों, अगर हम कोई चीज़ इंपोर्ट करते हैं, पैसा देते हैं, वही अगर सही टाइम पे नहीं होगी या उसके अंदर हमारी वजह से डिले हो जाएगी तो ये बहुत ही गलत बात होती है। और ऐसी ही बात निकल कर आई है MI-17 Helicopter के लिए, जो नेशनल ऑडिटर CAG ने बताई है। आज इसी के ऊपर डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, नेशनल ऑडिटर CAG ने बुधवार को बताया कि डिफेंस मिनिस्ट्री ने बहुत बड़ी डिले दिखाई है MI-17 medium lift helicopter के अपग्रेडेशन को लेके, और ये अभी तक लिमिटेड कैपेबिलिटी के साथ फ्लाई करते रहे हैं। इनकी पूरी तरह से ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस भी नहीं थी। और पार्लियामेंट के अंदर CAG ने अपनी रिपोर्ट रखते हुए कहा है कि छप्पन हेलीकॉप्टर ऐसे होंगे कि अपग्रेडेशन होने के बाद उनकी केवल दो साल की लाइफ रह जाएगी, और ये केवल इसलिए हुआ है क्योंकि उनका सही समय पर अपग्रेडेशन नहीं हुआ है। और दोस्तों, आपको जानकर बहुत बड़ी हैरानी होगी कि 2002 के अंदर ये प्रपोज किया गया था कि मीडियम लिफ्ट MI-17 को अपग्रेड करना चाहिए, और आज दोस्तों 2020 चल रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि 18 साल हो गए हैं और ये चीज़ पूरी नहीं हुई है, तो कितनी लिमिटेड कैपेबिलिटी के साथ ये हेलीकॉप्टर उड़ाए जा रहे थे। और दोस्तों, इसके अंदर सरकार के ऊपर सवाल नहीं है। डिफेंस मिनिस्ट्री जो इतने लंबे समय से दूसरी सरकारों के अंदर भी काम कर रही थी, उसने ठीक से काम नहीं किया, इसीलिए टोटल 15 साल लग गए। लेकिन दोस्तों, इस गवर्नमेंट ने 2017 के अंदर यह डील को फाइनल कर दिया था 90 MI-17 Helicopter के लिए, जो इसराइली कंपनी के साथ की गई थी। और इस डील के हिसाब से 2018 के अंदर इनका अपग्रेडेशन शुरू होना था, 2024 तक खत्म होना था, लेकिन ये खत्म होने तक छप्पन हेलीकॉप्टर ऐसे होंगे जिनकी दो साल की ही लाइफ बची होगी। और इसके अलावा दोस्तों, CAG Report के अंदर इंडियन एयरफोर्स को भी लताड़ लगाई गई है, जिसमें कहा गया है कि मार्च 2010 ने आपने इसराइली एरोस्पेस इंडस्ट्री से पांच यूएवी रोटेक्स इंजन खरीदे, जिसमें हर इंजन की कीमत सतासी पॉइंट पैंतालीस लाख रुपए थी, जबकि डीआरडीओ की ही एक लैब एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट ने अप्रैल 2012 के अंदर, यानी दो साल के बाद में, उसी इंजन को 24.30 लाख रुपए के अंदर खरीदा। और उस समय इस इंजन का मार्केट प्राइस भी 21 से 25 लाख रुपए था। तो सीधा सीधा दोस्तों 3.16 करोड़ का घाटा हुआ हमें, क्योंकि हमने तीन गुना प्राइस पे किया इसके लिए। और दोस्तों, इसके अलावा रिपोर्ट के अंदर यह भी कहा गया है कि वेंडर ने मिस लेबलिंग की, यानी गलत लेबल लगा के हमें अनसर्टिफाइड इंजन दे दिया। कॉन्ट्रैक्ट के तहत जो सर्टिफाइड इंजन देना था वो नहीं दिया गया इंडियन एयरफोर्स को। और इसके अलावा CAG ने और भी कमियां पाई है एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के काम के अंदर। ये वही एजेंसी है जिसने तेजस का डिजाइन बनाया है। इसके अंदर कमियां देखी गई इसके ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के अंदर, इसकी गवर्नेंस को लेके और इसके कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट को लेके। और दोस्तों, आप सोच रहे होंगे ये कमियां निकली है। दोस्तों, मैं आपको सबसे बड़ी बात बताना चाहता हूं कि प्राइवेट सेक्टर के आने से डिफेंस क्यों आगे बढ़ता है। इसका सिंपल सा रीजन है कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर आप धांधली नहीं कर सकते और गवर्नमेंट सेक्टर चाहे वह इंडियन एयरफोर्स का ही क्यों ना हो, उसके अंदर बहुत सी कमियां मिलती हैं और इससे हमारी बहुत सी डिलेज भी होती हैं, चीज़ें भी हमें लेट मिलती हैं। ये होता ही होता है चाहे कोई भी डिपार्टमेंट हो। सीएजी ने यह भी माना है कि इंडियन एयरफोर्स के अंदर भी बहुत सी इरेगुलरली ऑथोराइज्ड चीज़ें हुई हैं, जिसके अंदर फील्ड एरिया अलाउंस को मॉडिफाई किया गया है, इंसर्जी अलाउंस को गलत रूप से दिया गया है और इसके अलावा ग्रुप कैप्टन रैंक के अंदर पेमेंट देने के अंदर बहुत सी वायोलेशन हुई है। और ऑडिट के अंदर दोस्तों ये भी निकल के आया है कि इस तरह के इलीगल ग्रांट की वजह से जो अलाउ की गई, हमें बहुत सा फाइनेंशियल बर्डन भी हुआ है। ये लगभग 20 करोड़ के करीब है और अब इस अमाउंट को रिकवर किया जाएगा उन IAF पर्सनल से जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो ऐसे में दोस्तों सीएजी बहुत ही अच्छा काम कर रही है। अगर ऐसी चीजें पता चलती हैं तो गलत लोगों को सजा मिलनी चाहिए और काम सही तरीके से होना चाहिए, क्योंकि ओवरऑल इसके अंदर जनता का पैसा लगता है। धन्यवाद, जय हिंद।